मैं doctor Neeraj Singh, associate professor समाजशास्त्र। आज हम बात करेंगे MAX WEBER के सिद्धांत धर्म तथा पूंजीवाद के बारे में। MAX WEBER की सर्वाधिक महत्वपूर्ण देन धर्म का समाजशास्त्र है। उन्होंने विश्व के अनेक महान धर्मों का अध्ययन किया और उनका ये अध्ययन तीन बड़े-बड़े ग्रंथों के रूप में है। उन्होंने अपने अध्ययन में धर्म तथा आर्थिक व सामाजिक घटनाओं के बीच संबंध दर्शाने का प्रयास किया, यानी कि धर्म और आर्थिक और सामाजिक घटनाओं के बीच में क्या संबंध है। क्योंकि वेबर ने अपना जो समाजशास्त्रीय जीवन जो है उसमें अर्थशास्त्र के बारे में विचार व्यक्त करने में किया और इन्होंने कानून, नैतिकता और सामाजिक इतिहास के बारे में भी महत्वपूर्ण देन दी, लेकिन धर्म के समाजशास्त्र के बारे में वेबर के विचारों को सर्वाधिक रूप से महत्वपूर्ण माना जाता है। वेबर ने विश्व के प्रमुख धर्मों का विशद अध्ययन किया और ये जानने का प्रयास किया कि धर्म व आर्थिक सामाजिक घटनाओं में क्या संबंध है। अपने अध्ययन को उन्होंने तीन बड़े ग्रंथों में प्रकाशित किया और उन्होंने अपने अध्ययन के आधार पर यह दर्शाने का प्रयास किया कि आधुनिक पूंजीवाद केवल पश्चिमी देशों में ही सबसे पहले क्यों आया, अन्य देशों में क्यों नहीं। इसके लिए उन्होंने विभिन्न धर्मों में पाई जाने वाली जो धार्मिक आधार हैं उनका तुलनात्मक अध्ययन किया और उनका आर्थिक और सामाजिक संगठनों के संगठ संबंधों का विश्लेषण किया। धर्म और आर्थिक जीवन के संबंधों के अध्ययन को इन्होंने अपनी पुस्तक Protestant Ethic and the Spirit of Capitalism में प्रकाशित किया। मार्क्स की भांति वेबर ये तो मानते हैं कि सामाजिक संरचना और सामाजिक जीवन में आर्थिक कारक ही महत्वपूर्ण है, किंतु वो मार्क्स की भांति केवल आर्थिक कारकों को मानव के सामाजिक, राजनैतिक, धार्मिक, साहित्यिक, कलात्मक और दार्शनिक जीवन को निर्धारित करने वाला एकमात्र कारक नहीं मानते। यानी कि आर्थिक कारक महत्वपूर्ण तो हैं, लेकिन वो एकमात्र कारक नहीं है जो मानव के सामाजिक जीवन, राजनीतिक, धार्मिक, साहित्यिक और कलात्मक जीवन को निर्धारित करता हो।
वेबर ने अपने अध्ययन में एक उचित मान बनाए रखने का सदैव प्रयास किया और ये ध्यान रखा है। इस कारण इन्होंने समस्त एक कारक वाले सिद्धांत को अपने अध्ययन से दूर रखा है। वेबर का धर्म के समाजशास्त्र के जो प्रमुख आधार हैं, वो कहते हैं कि धार्मिक आर्थिक घटनाएँ एक दूसरे से संबंधित हैं, एक दूसरे पर निर्भर हैं और ये दोनों एक दूसरे को प्रभावित करती हैं। दूसरा इन्होंने बताया कि कोई भी एक तरफा दृष्टिकोण पद्धति व्याख्या अवैज्ञानिक है, यानी कि किसी भी एक कारक के आधार पर कोई भी हम विश्लेषण करते हैं तो वो सही नहीं है, वह गलत है और किसी भी प्रकार का एक तरफा विवेचना से हमें सदैव बचना चाहिए। उसके अलावा नेक्स्ट ये कहते हैं कि अध्ययन पद्धति के आधार के रूप में इनमें से एक कारक को परिवर्तनीय तत्व हम मान सकते हैं। वेबर धार्मिक कारक को इसका एक परिवर्तनीय तत्व मानकर उसका आर्थिक तथा अन्य सामाजिक घटनाओं पर उसका प्रभाव पता करने का प्रयास करते हैं। वेबर ने अपने अध्ययन में सभी धर्मों से संबंधित समस्त तत्वों का स्पष्टीकरण न करके केवल उसके आदर्श प्रारूप का उल्लेख किया है। उसी प्रकार आर्थिक कारकों के आदर्श प्रारूपों को भी ज्ञात किया है। उसके अलावा वेबर ने विश्व के छह महान धर्मों को चुना है। वे धर्म हैं हिंदू, बौद्ध, ईसाई, इस्लाम, यहूदी, कन्फ्यूशियम। वेबर ने इनमें से प्रत्येक धर्म के आर्थिक आचारों को ज्ञात किया कि प्रत्येक धर्म का आर्थिक आचार क्या है। और जो उस धर्म से संबंधित लोगों के आर्थिक और सामाजिक जीवन को प्रभावित करते हैं। अपने अध्ययन के आधार पर वेबर ने यह प्रकट किया कि केवल प्रोटेस्टेंट धर्म में ही कुछ ऐसे आर्थिक आचार पाए जाते हैं जिन्होंने पूंजीवाद को जन्म दिया, जबकि इसके लिए अन्य कारक भी उत्तरदायी हैं। वेबर कहते हैं कि यूरोप में जब रोमन कैथोलिक धर्म प्रचलित था तो वहाँ पर पूंजीवाद नहीं पनपा, किंतु धार्मिक सुधार आंदोलन जब हुए और प्रोटेस्टेंट धर्म का उदय हुआ तो वहाँ पर आर्थिक पूंजीवाद का भी उदय हुआ।
इस विषय के संबंध में वेबर के परिपक्व और सामान्य निष्कर्ष उनकी सबसे महत्वपूर्ण रचना the Protestant Ethic and the Spirit of Capitalism में उन्होंने दिए हैं। और वेबर के अनुसार प्रोटेस्टेंट धर्म में कुछ ऐसी विशेषताएँ हैं जो उन आर्थिक नियमों की व्यवस्था को उत्पन्न करने में सहायक हुई, जिसके कारण से वहाँ पर पूंजीवाद पैदा हुआ। इसे ही हम पूंजीवाद कहते हैं। जबकि वेबर ने सदा ही इस बात पर बल दिया कि आधुनिक पूंजीवाद के विकास के लिए अनेक परस्पर स्वतंत्र अवस्थाएँ भी आवश्यक थी, परंतु फिर भी उतनी ही निश्चिंतता और दृढ़ता से वो ये भी कहते हैं कि प्रोटेस्टेंट विचार एक आवश्यक कारक था, यानी कि एक मूल कारक तो उन्होंने प्रोटेस्टेंट धर्म को माना, अन्य कारकों को भी वो महत्वपूर्ण मानते हैं, लेकिन केंद्रीय जो तत्व माना उनको वो प्रोटेस्टेंट आचारों को माना, और इसके बिना पूंजीवाद का विकास सर्वथा भिन्न होता, ऐसा वेबर मानते हैं। पूंजीवाद के सार के बारे में उनके विचार हैं कि प्रोटेस्टेंट धर्म और पूंजीवाद के उक्त संबंध को प्रमाणित करने के लिए वेबर ने इन दोनों के आदर्श प्रारूपों को चुना। आधुनिक पूंजीवाद के लक्षण अर्थव्यवस्था इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि इस अर्थव्यवस्था के अंतर्गत उद्योग, व्यापार, वाणिज्य बड़े पैमाने में बिल्कुल वैज्ञानिक आधार पर विवेकपूर्ण ढंग से संगठित तथा संचालित होता है। निजी संपत्ति संपूर्ण व्यवस्था का प्रमुख अंग होती है। उत्पादन का कार्य बड़े बड़े मिल, फैक्ट्री और अधिक लोगों की सहायता से मशीनों के द्वारा किया जाता है और इस प्रकार से जो उत्पादित वस्तुएँ होती हैं उनकी एक संगठित वित्तीय व्यवस्था की जाती है। अधिकतम कार्य कुशलता के लिए श्रम विभाजन, विशेषीकरण पर बल दिया जाता है और सर्वप्रमुख उद्देश्य अधिक से अधिक लाभ प्राप्त करना होता है, यानी कि पूंजीवादी व्यवस्था का उद्देश्य अधिक से अधिक लाभ प्राप्त करना होता है। पूंजीवादी व्यवस्था में कार्य ही जीवन तथा कुशलता ही धन माना गया है। प्रत्येक व्यक्ति को अधिकतम उत्साह और अधिक कुशलता के साथ जो है कार्य करना पड़ता है और इस व्यवस्था में जोखिम अधिक होता है क्योंकि मशीनों से कार्य होता है, काम की निरंतरता भी ज़्यादा होती है। इस कारण इसमें व्यक्तियों में आत्मविश्वास, कर्तव्यपरायणता और अपने व्यवसाय के प्रति जो है पूरी निष्ठा होनी चाहिए। इसे ही वो व्यावसायिक आचार कहते हैं। और जो व्यक्ति अपने कार्य और व्यवसाय में कुशल है वे धन और मान दोनों को ही पाते हैं और जिनमें कार्यकुशलता कम है वे धन और मान दोनों से ही वंचित रहते हैं।
पूंजीवादी व्यवस्था में जो कुछ भी अकुशल और पुराना है उसका पतन अनिवार्य है। यानी कि कुशलता ही धन माना गया है, कुशलता से ही वहाँ पर जीवन चलता है। यही पूंजीवाद का सा, सार है। परंतु अगर हम देखें कि वो कौन सी शक्ति है जो कि इस प्रकार की आर्थिक व्यवस्था को स्थिर रखती है, यानी कि व्यक्तियों में कुशलता की भावना को, कर्तव्य निष्ठा को, कर्तव्य परायणता को पैदा करती है, वह शक्ति वेबर के अनुसार प्रोटेस्टेंट धर्म के आर्थिक आचार हैं। अब वो आर्थिक आचार कौन कौन से हैं? उसमें प्रोटेस्टेंट धर्म के आर्थिक आचार है, पहला है कार्य करना ही पूजा है, यानी कि प्रोटेस्टेंट धर्म में कार्य को पूजा माना गया है, कार्य करना सबसे बड़ा गुण माना गया है, ये एक प्रोटेस्टेंट आचार है। जबकि कैथोलिक धर्म के अंतर्गत क्या है कि परिश्रम करके कमाना पाप और दंड माना गया है। इस संदर्भ में कैथोलिक धर्म में एक गाथा प्रचलित है कि जब आदम और ईव स्वर्ग में थे तो ईश्वर ने उन्हें एक पेड़ का फल खाने के लिए मना कर रखा था और इस पेड़ का फल खाने से आदमी को अच्छे बुरे का ज्ञान हो जाता है। एक दिन दोनों ने पेड़ का फल खा लिया और ईश्वर ने रुष्ट होकर उन्हें स्वर्ग से बहिष्कृत कर दिया, बाहर कर दिया और पृथ्वी पर भेज दिया और ये श्राप दिया कि ईव और उसकी पुत्रियां कष्ट से संतानें पैदा करेंगी और आदम और उसके पुत्र परिश्रम करके रोजी रोटी कमाएंगे। इससे ये बात स्पष्ट होती है कि कैथोलिक धर्म में परिश्रम के द्वारा जो जीवन यापन करना है वो अच्छी बात नहीं है, यानी वो एक दंड माना गया है। जबकि प्रोटेस्टेंट धर्म में कर्म को क्या माना गया है? पूजा माना गया है। तो जब व्यक्ति अपना कर्म करेगा और कर्म को पूजा मानेगा, पूजा के रूप में करेगा, तो निश्चित रूप से उसके जीवन का विकास होगा। कार्य को जब हम पूजा मानते हैं तो हमारी तरक्की निश्चित हो जाती है। उसके अलावा व्यावसायिक आचार या कैल्विनवाद, पूंजीवाद के विकास में व्यावसायिक आचार का भी महत्व है या उसने भी सहायता दी है, और इसका संबंध उस विश्वास से है जिसे कैल्विनवाद कहा जाता है कि इस व्यवसाय में सफलता के आधार पर ही यह कहा जा सकता है कि मरने के बाद व्यक्ति की आत्मा स्वर्ग में जाएगी या नरक में। अतः प्रत्येक व्यक्ति को जो है यह नैतिक शिक्षा दी जाती है कि वह कठोर परिश्रम करके व्यवसायिक सफलता प्राप्त करे, यानी कि जो अपने व्यवसाय में सफल होगा वही स्वर्ग को प्राप्त करेगा, क्योंकि व्यावसायिक सफलता से ही ईश्वर प्रसन्न होता है, स्वर्ग व मुक्ति मिलती है, न केवल गिरजाघर जाने से। और इस आचार ने पूंजीवाद के विकास में सहायता दी। तो प्रोटेस्टेंट धर्म का दूसरा जो आचार है वो क्या है? व्यावसायिक आचार या कैल्विनवाद, कि व्यक्ति को कठोर परिश्रम करके ही व्यावसायिक सफलता मिलती है और जिसे व्यावसायिक सफलता मिलती है उसे ही स्वर्ग या मुक्ति मिलती है। तीसरा इसमें बताया है ब्याज वसूलने की छूट। प्रोटेस्टेंट धर्म में धन से धन कमाया जाता है, अर्थात ब्याज पर पैसा दे करके भी पैसा कमाया जा सकता है। वहाँ माना जाता है कि एक पैसा बचाना एक पैसा कमाना है, जबकि कैथोलिक धर्म और इस्लाम धर्म में ब्याज लेना बुरा माना गया है। तो इस तरह से पैसे की वृद्धि का जो एक तरीका है वहाँ पर ब्याज भी माना गया है। उसके अलावा शराबखोरी पर रोक व ईमानदारी को बढ़ावा। प्रोटेस्टेंट धर्म में शराब पीना अनुचित माना गया है। शराब पीकर काम करने से जान को खतरा है। उसका कारण क्या है शराब पीना? क्योंकि पूंजीवादी व्यवस्था के अंतर्गत कार्य मशीनों पर होता है और काम लंबे समय तक होता है। नशे के अंदर व्यक्ति अगर काम करता है तो उसका कोई भी अंग भंग होने की संभावना या कोई भी दुर्घटना घटने की संभावना रहती है। इसलिए शराब पीकर काम करने से जो है वहाँ शराब को पर रोक लगाई गई है। उसके अलावा अवकाश पर रोक। प्रोटेस्टेंट धर्म में बिना किसी कारण के अधिक समय तक छुट्टी लेने को भी अनुचित माना गया है। पूंजीवाद की सफलता के लिए अधिक कार्य करना और कम छुट्टी लेना आवश्यक है। तो ये सारे आचार ऐसे हैं जो व्यक्ति को कार्य करने के लिए प्रेरित करते हैं और जो कि पूंजीवाद के विकास के लिए आवश्यक भी माने गए हैं। वेबर प्रोटेस्टेंट धर्म के जो आचार हैं उनको पूंजीवाद के विकास के लिए एकमात्र कारक नहीं मानते, बल्कि वो अन्य कारकों को भी महत्व देते हैं। इस कारण वेबर को एक कारकवादी नहीं बल्कि बहुकारकवादी माना जाता है। वेबर ने यूरोप के विभिन्न देशों से ऐतिहासिक परिणाम जुटाए। इटली, स्पेन में जहां कैथोलिक धर्म के मानने वाले अधिक थे, पूंजीवाद का विकास इंग्लैंड, हॉलैंड, अमेरिका की अपेक्षा कम हुआ, क्योंकि इंग्लैंड, अमेरिका व हॉलैंड में प्रोटेस्टेंट धर्म को मानने वाले अधिक हैं।
वेबर ने गैर पश्चिमी देशों में प्रचलित धर्म कन्फ्यूशियस, बौद्ध, हिंदू, इस्लाम, यहूदी धर्मों का अध्ययन किया और कहा कि इन धर्मों के आर्थिक विचार में वे तत्व नहीं हैं जो आधुनिक पूंजीवाद को जन्म देते हैं। जैसे इस्लाम में ब्याज लेना अनुचित माना गया है। हिंदू धर्म में भौतिकवाद के स्थान पर आध्यात्मवाद पर अधिक ज़ोर दिया जाता है। इसी प्रकार से जाति के कठोर नियम अपने जाति व्यवसाय को छोड़ने की अनुमति नहीं देते। हिंदू समाज ऐसी समाज व्यवस्था को जन्म देता है जिसने सामाजिक, जिसमें सामाजिक गतिशीलता संभव नहीं है। इस प्रकार वेबर प्रोटेस्टेंट आचार व आधुनिक पूंजीवाद के विकास को कार्य कारण के आधार पर स्पष्ट करने का प्रयास करते हैं और प्रोटेस्टेंट आचारों को पूंजीवाद के विकास के लिए एक प्रभावशाली कारक मानते हैं। तो इस तरह से पूंजीवाद और धर्म के संबंधों में जो वेबर का कहना है कि वो यही है कि धर्म पूंजीवाद के विकास में सहायक है, लेकिन एकमात्र कारक नहीं है, बल्कि अन्य कारक भी इसमें महत्वपूर्ण हैं। इन्होंने जो प्रोटेस्टेंट धर्म की बात की है, उसके आर्थिक आचारों की बात की है, उसमें वो यही बताने का प्रयास करते हैं कि पूंजीवाद के विकास में प्रोटेस्टेंट धर्म के आर्थिक आचारों का योगदान है, लेकिन उसके साथ साथ अन्य कारकों का भी योगदान है। धन्यवाद।